अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और बहुत मज़े में होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे stitching, trouser पैंट की stitching करेंगे हम organza की डिटेलिंग के साथ। ट्रेंडी सा ये डिज़ाइन हम बनाएंगे, बहुत ही स्टाइलिश और बहुत ही ज़्यादा fashion में है organza से बने हुए ट्राउज़र्स। तो आज हम ये सिंपल सा डिज़ाइन बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, उसके लिए हम सबसे पहले trouser की कटिंग कर लेंगे। इस trouser की कटिंग मैंने आपके साथ शेयर की हुई है, तो अगर आप लोगों ने ये वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में मैं इसका लिंक दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। सबसे पहले हम trouser के फ्रंट के आसन को हम एक साथ ज्वाइंट कर लेंगे सिलाई लगाकर, और बैक साइड के भी दोनों आसन हम आपस में ज्वाइंट कर देंगे। आसन की सिलाई हमने लगा दी है, आप देख सकते हैं। इस तरह से दोनों साइड्स के, मतलब फ्रंट का दोनों आसन हम एक साथ जोड़ देंगे और बैक के दोनों एक साथ। उसके बाद हम इसको खोल रहे हैं, खोल कर एक दूसरे के ऊपर रखेंगे इस तरह से। उल्टे साइड दोनों बाहर की तरफ होने चाहिए और दोनों को मिला के हम साइड्स वाली सिलाई भी लगा देंगे। पांचे की साइड से मैं स्टार्ट करके इनकी सिलाइयाँ लगा दूंगी। दोनों साइड से हम इस तरह से इन दोनों हिस्सों की सिलाई लगा देंगे। फ्रेंड्स, वीडियो आपको यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जज़ाकल्लाह। दूसरी साइड को भी हम इस तरह से बंद कर देंगे, दोनों साइडें बंद कर देंगे हम सिलाई लगा के। दोनों साइड से हमने सिलाइयाँ लगा दी हैं। अब हम organza का कपड़ा लेकर उसका तकरीबन तीन इंच चौड़ाई जितना हमने कपड़े की एक पट्टी निकाल दी है कटिंग करके। अब हम उसको फोल्ड कर देंगे आयरन के साथ और दो पट्टियाँ हम तैयार कर लेंगे पांचों पे लगाने के लिए। Trouser में पांचे की फोल्डिंग के लिए जो हमने मार्जिन छोड़ा था उसको भी हम क्रीज लगा देंगे इस्त्री से, ताकि हमें आइडिया हो जाए कि हमें कितना फोल्डिंग के लिए कपड़ा रखना है। तो हम इसको खोल के सीधा कर देंगे और सीधी वाली साइड ऊपर रख के और उल्टी साइड हम नीचे की तरफ रखेंगे। हमें जो organza की पट्टी लगानी है वो हमें सीधी साइड लगानी है इस तरह से। Organza का जो खुला हुआ साइड है वो हम पांचे की तरफ रखेंगे और बंद वाला साइड हम ऊपर रखेंगे और इसकी सीधी सिलाई लगा देंगे क्रीज पे, जिस जो हमने निशान लगाए थे इस पे trouser पे।
इसी तरह हम दूसरे पांचे पे भी organza की ये पट्टी लगा देंगे सिलाई से। और एक्स्ट्रा organza का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी हम कटिंग कर लेंगे। दोनों पांचों पे हमने organza को लगा दिया है। अब जो हमने फोल्डिंग के लिए कपड़ा रखा है, छोड़ा है, इसको हम इस तरह से फोल्ड करते हुए organza की पट्टी के ऊपर ले आएंगे। इसको हम पहले प्रेस कर लेंगे इस्त्री के साथ, इस तरह से फिक्स करने के लिए। जो हमने organza की पट्टी लगाई है उसकी सिलाइयों के ऊपर फोल्ड करते हुए इसको पांचे की फोल्डिंग वाले पीस को इस तरह से थोड़ा सा अंदर रख के ऊपर लेकर आना है इसको, और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। दोनों पांचों के ऊपर हम इसी तरह से सिलाइयाँ लगा देंगे। पहले फोल्डिंग वाले कपड़े को हम इस तरह से, ये दोनों सिलाइयाँ जो मतलब ये जो हमने पांचा फोल्ड किया है इसको हमने सीधी साइड पे फोल्ड किया था और हम इसको घुमा के ऊपर उल्टी वाली साइड पे ले आएंगे। और organza वाला कपड़ा जो हमने लगाई थी पट्टी वो ऑटोमेटिकली बाहर की तरफ आ जाएगी और हम इसकी किनारों पे इस तरह से सिलाई लगा देंगे। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब जो फोल्डिंग वाला कपड़ा है अगर आप चाहें तो उस पर भी एक दोबारा से सिलाई लगा दें मशीन के साथ, और अगर आप चाहें तो आप इसकी तुरपाई के साथ भी कर सकते हैं। इसकी तुरपाई कर दें बैक साइड से फिनिशिंग के लिए। मैं इसकी तुरपाई करूँगी। अब हम दोनों साइड्स को मिलाते हुए पांचों की सिलाइयाँ भी लगा देंगे, मतलब कि trouser की बीच की सिलाई बराबर करते हुए इसको हम पांचे को फोल्ड करके इस तरह से जो हमने मार्जिन छोड़ा था सिलाई के लिए वहाँ से हम बॉटम से लेकर ऊपर तक हम सिलाई ले आएंगे बीच वाले हिस्से को बंद करते हुए। दोनों साइड से हम सिलाई लगा देंगे, हम पूरी बीच वाली सिलाई को इस तरह से, और बीच वाली सिलाई को डबल सिलाई कर दिया करें। मैं इसकी डबल सिलाई लगाऊंगी और एक दूसरे के साथ सेंटर को मिलाते हुए इस तरह से सिलाई लगा देनी है। दोनों साइड से trouser की बीच की सिलाई लगा देंगे हम।
दूसरी साइड से भी हम पांचे से स्टार्ट करेंगे। जितना हमने पांचा चौड़ाई में लेना है, दोनों को बराबर करते हुए हमें सिलाई दूसरी साइड से भी लगा देनी है। पांचे से शुरू करते हुए ऊपर की तरफ हम सिलाई को लेकर जाएंगे। और बीच में से सिलाई को डबल करते हुए हम इसको सीधा नीचे तक, दूसरे पांचे तक इसी सिलाई को लेकर जाएंगे हम, ताकि डबल मजबूत हो जाएगी सिलाई। अब हम इसकी थोड़ी सी कटिंग करके पांचों से इसको थोड़ा नीट कर लेंगे। दोनों साइडें हमने बंद कर दी हैं। अब हम trouser में इलास्टिक लगाएंगे। इलास्टिक लगाने के लिए हम इलास्टिक लेंगे। जितनी हमारे पास कमर की नाप है उस हिसाब से, जितनी हमारी वेस्ट बनती है उस हिसाब से हमेशा पाँच इंच कम करके इलास्टिक का नाप लिया जाता है। मतलब इलास्टिक जो ली जाती है वो हमारी नाप से पाँच इंच कम ली जाती है। फॉर सपोज़ कि यहाँ पर हमारी कमर की नाप थर्टी टू इंचज़ है तो पाँच इंच कम करके हम ट्वेंटी सेवन इंच की इलास्टिक लेंगे। कटिंग करके ट्वेंटी सेवन इंच की इलास्टिक हमने ली है और इन दोनों साइड्स को हम आपस में इस तरह से जोड़ लेंगे। पक्की सिलाई लगा के, दो से तीन सिलाइयाँ लगा के आप इलास्टिक को राउंड कर लें। अब हम इसको trouser पे रखेंगे। Trouser पे जितनी हमने इलास्टिक के लिए मार्जिन छोड़ा था उससे नीचे हम रख के मार्जिन वाला कपड़ा ऊपर इसके ले आएंगे फोल्ड करते हुए और इस तरह से इसकी सिलाइयाँ लगाएंगे चारों तरफ। और इस बात का ध्यान रहे कि जो सिलाई है वो इलास्टिक के ऊपर ना चढ़े। इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा फोल्ड करते हुए इलास्टिक को अंदर की तरफ दबाते हुए हमें चारों तरफ से इसकी सिलाई कर देनी है।
इलास्टिक को खींचते जाएंगे, हम बाहर निकालते जाएंगे ताकि आसानी से ये सिलाई लग जाए। इलास्टिक को खींच के हम थोड़ा लूज़ करते जाएंगे और इस तरह से कपड़े में चुनट बनते जाएंगे और हम इजीली इसकी बाहर वाली सिलाई कर सकेंगे। इलास्टिक को थोड़ा-थोड़ा खींचते हुए और हमने ये पूरी सिलाई लगा देनी है। उसके बाद इलास्टिक को पक्का करने के लिए भी हम इसके बीच में एक सिलाई लगाते हैं इलास्टिक को खींचते हुए। इलास्टिक हमारी तकरीबन लग चुकी है। अब हम इसको पक्का कर देंगे यहाँ पर सिलाई को और trouser को दोनों तरफ से पकड़ के और दोनों बीच वाली साइडें आपस में मिला के और सारे चुन्नट को इक्वल कर देना है और बीच में इस तरह से खींच के एक सिलाई लगा देनी है। इस तरह से खींचते हुए इलास्टिक को बीच वाली सिलाई सेंटर पे बिल्कुल लगा देनी है और इस तरह से इलास्टिक पक्की हो जाएगी। लेकिन ये बीच वाली सिलाई लगाने से पहले फ्रेंड्स आपको चुनट्स पूरी तरह से इक्वल फैला देने हैं। Trouser की बीच वाली साइडें आपस में मिला के और खींचते हुए इन चुनट्स को चारों तरफ फैला देना है और उसके बाद ये बीच वाली सिलाई लगाएंगे। इस तरह से सिलाई लग चुकी है, trouser हमारा रेडी है और बहुत ही अच्छा ट्रेंडी सा ये डिज़ाइन है। I hope आपको पसंद आया होगा। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।